नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपके साथ वैशनु सूनी और स्टोरी हाउ में आज आप सभी दर्शकों का एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत है तो राम मंदिर आस्था से जुड़ा एक ऐसा मुद्दा जो दर्शकों तक देश की सियासत की धूरी रहा है लेकिन बाखिरकार वो घड़िया ही चुकी है जब 22 जनवरी को राम लला की आयोध्या के भव्यराम मंदिर में प्राण प्रतुष्ठा होनी है जिसके बाद सभी देश्वासी राम भक्त इस मंदिर के दर्शन कर सकेंगी महिश्वी राम जन्मभुमी तीर्थ शेत्र ट्रस्ट के साथ ही विश्व हिंदू परिशद यानि की वीचपी और राष्ट्रिय स्वयम सेवक संग समेत तमाम संगठन इस आयोजन को एतिहासिक बनाने दिव्य भव्य रूप देने की तयारियों में जुट गई है जिसको 2024 के लोगसवा चुनाव से भी चोड़ कर देखा जा रहा है जी हाँ वैसे गौर तलब है बीजीपी जिस तरह राम मंदिर की तयारियों को लेकर एक्टिवनेस दिखा रही है तो उससे एक बात तो साफ है कि इस बार की चुनाव में बीजीपी राम मंदिर के पिच पर आकरामक बैटिंग करने के मूड में है क्योंकि जहां आप तक बीजीपी की पहचान माइक्रो लेवल पर काम करने वाली पाटी की रही है तो वहीं अब राम मंदिर में राम लला की प्राण प्रतुष्ठा को लेकर बीजीपी ने इसे एक राश्ट्रिस तरियर रूप दे दिया है जुसे बीजीपी की छवी और भी ज्यादा उभर कर सामनी आई है कभी भगवाधारी तो कभी राम नाम के नारे और अब राम मंदिर निर्मान के बाद देश भर में जो मोहौल बन रहा है उसे बीजीपी के लिहास से लोगसभा चुनाव में जीत की हैट्रिक लगाने के अनुकूल बताया जा रहा है यहां तक की राम मंदिर में राम लला की प्राण प्रतुष्ठा के लिए आयुदित कारेक्रम में विपक्ष के शामिल होनी या ना होनी के असमंज़ से बीजीपी को और भी ज्यादा खुरकर फ्रंट फूर्ट पर खेलने का मौका म में आपको समझाती है तो इसमें समसे पहला है जिले महुले घर घर पहुचनी की रड़ी ती जी हां राम और राम मंदिर का मुद्दा आस्था से जुड़ा रहा है राम लला की प्राण प्रतुष्ठा से पहले बीजीपी के रणनी ती राम मंदिर मुद्दे को लेकर हर ज ज़िद्या तक घरवास यात्रा हो रही है तो ही ऐसे में दूसरा पॉइंट है आस्था को धार देनी की मुहिम घर घर गाव गाव राम लला की भव्य मंदिर में प्राण प्रतुष्ठा को लेकर जानकारी पहुंच जाने के बाद बीजीपी के रणेनीती आस्था को धार दे जाने की है इसके लिए दिर्शन के मुहिम चलाने से लेकर गाव गाव मंदिर और अन्यधार्मे के स्थालों पर आध्यात्मिक आयोजन तक बड़ी रणेरीती पर काम चल रहा है बीजीपी ने राम लला की प्राण प्रतुष्ठा के बाद से 2-3 महीने में 2-3 करोड लोगो को राम मंदिर में दर्शन कराने का लक्ष रखा है तो वहीं ऐसे में 3 पॉइंट माना जा रहा है विपक्ष को राम मंदिर की पिछ पर खेड़ना जी हां राम लला की प्राण प्रतुष्ठा के आयोजन में शामिल होने के लिए कॉंग्रेस अध्यक्ष मलिका आर्जुन ख के आवास के बाहर एक पोस्टर लगा था जिसमें मंदिर को मानसिक गुलामी का मार्ग बताया गया था तो वहीं ऐसे में 3 पॉइंट है विपक्ष को राम मंदिर की पिछ पर खेड़ना राम लला की प्राण प्रतुष्ठा के आयोजन में शामिल होने के लिए कॉंग्रेस कुछ पार्टियां इसे लेकर असमंजस की स्थिती में भी दिखाई पड़ रही है आपको बता दें आरजडी प्रमुक लालुयादव और राबी देवी के आवास के बाहर एक पोस्टर लगा था जिसमें मंदिर को मानसिक गुलामी का मार्ग बताया गया था विपक्ष पा है मंदिर आंदोलन में अपनी एहम भूमी का बताना जी हां बीजिपी राम मंदिर आंदोलन को लेकर बुकलेट छपवा कर वितृत करने की भी तैयारियों में है इस बुकलेट के जरिए पार्टी की रणनीती मंदिर आंदोलन में अपनी एहम भूमी का बताने की है इस चुनाव में क्या वाकई हैट्रिक बनाने में बीजेपी काम्याब हो पाएगी या रही ये तो फुलाल आने वाला वक्ती बताएगा इस पर आप क्या सोचते हैं ये हमें कॉमेंट सेक्शन में ज़रू बताएं और इस तरह की वीडियो के लिए बने रही हमारे साथ और देखते रहिए स्टोरी हाओ